अस्सलाम वालेकुम। Paint industry में आज जो चीज़ आपने डिस्कस करनी है एडिटिव्स फॉर paint. ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। प्रीवियस ईयर्स में इसमें से लॉन्ग क्वेश्चन भी आ चुका है और सिंपल अगर शॉर्ट क्वेश्चन आया तो वो सिंपल पूछेगा what are additives of paint. आपको बताना भी होगा एडिटिव कौन सी चीज़ें होती हैं और सेकंड नंबर कुछ एग्जाम्पल से आपको इसको, इस टॉपिक को एक्सप्लेन भी करना होगा अगर शॉर्ट क्वेश्चन के लिए भी आता है। तो सबसे पहली बात, हमारे पास एडिटिव होते कौन सी चीज़ें। एडिटिव मतलब निकला है एडिशन से, एडिटिव वर्ड निकला है एडिशन से, यानी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम एक्स्ट्रा ऐड कर रहे होते हैं पेंट्स के अंदर। ऐसी चीज़ें जो हम एक्स्ट्रा paint के अंदर ऐड करेंगे उसको नाम दे रहे होते हैं एडिटिव का। तो सिंपल सी इसकी डेफिनेशन है, कहते हैं additive, additives are small amount of substance, are small amount of, small amount of substance, ये किसी भी शय की बहुत कम मिकदार होती है। Substance that modify the paints property, that modify जो कि बदल देती है, modify the paints property, paints properties, जो पेंट्स की प्रॉपर्टीज़ को या रंग की प्रॉपर्टीज़ को बदल देती है, इस चीज़ को हम नाम दे रहे होते हैं एडिटिव्स का। या फिर दो substance which enhance the effectiveness of paint, जो paint की इफेक्टिवनेस को बढ़ा दें उसको नाम दे रहे होते हैं एडिटिव्स का। ये भी आप कह सकते हो। दो सब्सटेंस, दो सब्सटेंस ऐसी चीज़ें विच जो के विच इनहेंस, इनहेंस द, जो कि बढ़ा देती हैं, इनहेंस द इफेक्टिवनेस, इफेक्टिवनेस को बढ़ा दें। किस चीज़ की इफेक्टिवनेस को? Effectiveness of paint, of paint, paint की इफेक्टिवनेस को बढ़ा दें, P A I N T paint, इसको हम नाम देंगे is called, is called additives, इसको हम नाम दे रहे होते हैं एडिटिव्स का। अब paint industry के अंदर काफ़ी सारे एडिटिव्स इस्तेमाल किए जाते हैं, वो कौन कौन से हैं? आपने कम से कम मैं यहाँ पे कुछ दस के लिख दूंगा, दस का एडिटिव्स लिख दूंगा, उनका क्या फंक्शन होता है, सही है, सारी की सारी चीज़ें हम यहाँ पे लिख लेंगे। लेकिन कम से कम पाँच आपने याद कर लें, पाँच या छः आपको आने चाहिए। तो ये सबसे पहला जो टॉप के ऊपर मौजूद है वो है ड्रायर्स। ड्रायर्स, अब ड्रायर आप लफ्ज़ से पता चल रहा है, ड्राई करने वाला, खुश्क करने वाला, सही है, ड्राई करने वाला या खुश्क करने वाला। अब paint के अंदर ना हम ड्रायर यूज़ कर रहे होते हैं। ड्रायर क्या करता है, जब आप paint किसी भी सतह के ऊपर लगाते हो ना तो फ़ौरन उसको, उसको खुश्क कर देता है, ज़्यादा टाइम नहीं लेता। उस वो जो चीज़ आप paint को खुश्क करने के लिए उसके अंदर डालते हो वो होता है जी dryer. It accelerate the paints drying, It accelerate the paint drying, paint drying, drying होता है खुश्क होना, ये paint ड्राइंग को खुश्क होने की जो सलाहियत है उसको तेज़ कर देता है, उसको क्या कर देता है, तेज़ कर देता है by catalysing the oxidation of binder, by catalysing the oxidation of binder, by catalysing the oxidation of binder, of binder, binder की ऑक्सीडेशन को बढ़ा के paint जो सतह के ऊपर चिमट रहा था उसको बढ़ा देता है। सही। अब Binder आपको पता है कौन सी चीज़ होती है। Binder एक ऐसी चीज़ होती है जो कि ये मेटल की सरफेस है और ऊपर मैंने इसके ऊपर paint करना है। अब paint के दरमियान में और मेटल की सरफेस के दरमियान में इन दोनों को जो जोड़ने वाली चीज़ है उसको हम नाम दे रहे होते हैं Binder का। इसका नाम दे रहे होते हैं Binder का। ये असल में तेज़ कर देती है Binder. Binder क्या करता है, आपकी मेटल की सरफेस को और paint को आपस में जोड़ता है। अब उसकी ऑक्सीडेशन को तेज़ कर दीजिए, जितनी ज़्यादा ऑक्सीडेशन तेज़ होगी उतनी जल्दी से ये paint ऐसा ऐसा सतह के साथ जुड़ जाएगा। तो ये हमारे पास था जी ड्रायर। इसके बाद नेक्स्ट है जी plasticizers, plasticizer, C I S E R S, sizers. अब प्लास्टिसाइजर प्लास्टिक से निकला है, ये क्या निकला है, प्लास्टिक। और प्लास्टिक याद रखिएगा थोड़ा सा नरम होता है, यानी कि ये फ्लेक्सिबिलिटी लेके आता है paint के अंदर। क्या लेके आता है, increase the paints flexibility, increase the paint, increase the paint flexibility, flexibility, ये paint की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ा देता है। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट जो चीज़ है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यह है जी fungicide, fungicides, biocide, biocides and insecticide, and insecticides. यानी पेंट्स के अंदर हम कोई ऐसी चीज़ें डाल रहे होते हैं जो paint के ऊपर ना तो फंगस को उगने देती है, ना किसी और ज़िंदा जानदार को उगने देती है, ना ही इंसेक्ट वगैरह को paint के ऊपर ठहरने देती है। अब ऐसी चीज़ को हम नाम दे रहे हैं फंगीसाइड, बायोसाइड्स एंड इंसेक्टिसाइड, जो paint के अंदर ऐड कर रहे होते हैं वो क्या करती है, किसी भी ज़िंदा जानदार को या चीज़ को paint के ऊपर नहीं रहने देगी। अब देखिए बाज़ दफ़ा ना दीवारों के अंदर क्या होता है कि मुख्तलिफ पौधे उग रहे होते हैं। अगर paint अच्छा होगा ना उसके अंदर ये क्वालिटीज़ नहीं होगी, क्योंकि उसके अंदर हाँ उन्होंने जो कंपनी होगी ना उन्होंने पीछे से ही कुछ ऐसी चीज़ें डाल के भेजी होंगी कि अगर कोई इनमें से ग्रोथ करता है, ग्रो होनी शुरू होती है, वो फ़ौरन किल कर देता है। उसके अंदर इस तरह के केमिकल्स मौजूद होते हैं जो उनकी ग्रोथ को रिटार्ड करते हैं, जो क्या करते हैं, ग्रोथ को रिटार्ड कर रहे होते हैं। तो यहाँ मैं सिंपल सी बात लिखूंगा, prevent growth and attack of fungus, प्रिवेंट ये महफूज करता है, प्रिवेंट फ्रॉम ग्रोथ, ये ग्रोथ से बचा रहा होता है, and the attack of, and the, और बचा रहा होता है attack of fungus, fungus, bacteria and insect, bacteria and insect, and insect, इन सब के अटैक से बचा भी रहा होता है और इनकी ग्रोथ को भी प्रिवेंट करता है। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट चीज़ है जी flow control agent, flow control agent. अब फ्लो कंट्रोल एजेंट ऐसी चीज़ें होती हैं जो पेंट्स की फ्लूइडिटी को कंट्रोल कर रही होती हैं। Improve flow properties, improve flow properties, ये फ्लो प्रॉपर्टीज़ को थोड़ा सा इम्प्रूव कर देती हैं। अब देखो, अगर तो आपका paint गाढ़ा होगा तो वो अच्छे तरीके से सतह के ऊपर बिखरेगा नहीं। अगर ज़्यादा गाढ़ा हुआ तो वो सतह के ऊपर अच्छे तरीके से बिखर नहीं रहा होता, किसी जगह पे ज़्यादा लग जाएगा, किसी जगह पे कम लगेगा। हाँ, अगर paint ज़्यादा पतला हो जाता है तो फिर वो बाज़ दफ़ा इस तरह लगाते हैं ब्रश वगैरह से paint किसी भी सतह के ऊपर, तो वो सही तरीके से फिर भी नहीं लग रहा होता। तो इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए हमारे पास है फ्लो कंट्रोल एजेंट। क्या होता है? फ्लो, फ्लो कंट्रोल एजेंट्स वगैरह डाल रहे होते हैं। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट जो चीज़ है वो है defoamers. Defoamers, F O A M E R S, defoamers. अब डिफॉर्मर्स क्या होता है, बाद दफ़ा जब आप पेंट्स लगा रहे होते हैं ना, उसके अंदर बबल्स बनने शुरू हो जाते हैं, ऐसा बबल्स, सही है। अब ये जो बबल्स बन रहे हैं इसको प्रिवेंट करने के लिए हम उसमें डाल देते हैं डिफॉर्मर्स। सही, prevent form, prevent the, prevent the formation of air bubble, formation of air bubbles, air bubbles, ये एयर बबल्स की फॉर्मेशन को प्रिवेंट कर रहा होता है। भैया सिंपल सी बात याद रखिएगा। इसके बाद हम नेक्स्ट जो चीज़ यहाँ पर यूज़ करते हैं वो है इमल्सीफायर। नेक्स्ट क्या है हमारे पास? इमल्सीफायर। अब इमल्सीफायर कौन सी चीज़ होती है? ये वेटिंग एजेंट होते हैं जो कोलाइडल स्टेबिलिटी को बढ़ा देते हैं लिक्विड स्टेट के अंदर। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब मैं सिंपल से एग्जांपल देके आपको समझाता हूँ। अब देखो, बाज़ दफ़ा ना आपने पेंट्स ख़रीदे होंगे, पेंट्स में बिल्कुल नीचे की तरफ यहाँ पे सारे के सारा पेंट्स जमा होता है, क्या होता है, सारे का सारा जमा पे, पेंट्स नीचे आके जमा हो जाता है, ऊपर हमेशा सॉल्वेंट मौजूद होता है। कुछ पेंट्स ऐसे होते हैं, सही है। तो आप क्या करते हो जी, इसको लेके पहले अच्छे तरीके से शेक करते हो। अब ये जो काम हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे ये जो काम हो रहा है, सारे का सारा paint नीचे आके बैठ रहा है और अच्छे तरीके से सस्पेंशन नहीं बन रही। तो इस चीज़ से बचने के लिए हम इमल्सीफायर का इस्तेमाल करते हैं। इमल्सीफायर क्या करता है, सस्पेंशन को पूरे होमोजीनियस तरीके से मिक्सअप कर देता है। जिस तरह मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि चाक लेकर ना उसको पानी के अंदर डालो, शुरू में हिला कर रखोगे ना तो वो बिल्कुल बिल सेट रहेगा, लेकिन with the passage of time ऐसा ऐसा चाक नीचे बैठना शुरू हो गया हो जाएगा पेंदे के अंदर, क्योंकि वो हमारे पास है सस्पेंशन। और आपका जो paint होता है ये भी सस्पेंशन होती है, ये भी क्या होता है हमारे पास सस्पेंशन होता है। तो एक वक्त आएगा सारे का सारा चाक नीचे बैठ जाएगा। सेम काम यहाँ पेंट्स के अंदर हो रहा होता है। अब हम क्या करते हैं, ऐसा काम ना हो, देखो प्रॉपर तरीके से तो हम रोक नहीं सकते, लेकिन कुछ हद तक रोकने के लिए उसके अंदर इमल्सीफायर डाल दी, डाल दिए जाते हैं। क्या डाल दिए जाते हैं, इमल्सीफायर। ये क्या होते हैं, they are they are wetting agent. ये वेटिंग एजेंट होते हैं, wetting agent. Increase the colloidal stability, increase the colloidal stability, ये कोलाइडल स्टेबिलिटी को बढ़ा देते हैं, stability of the paint in liquid state, of the paint. ये paint की कोलाइडल स्टेबिलिटी को बढ़ा देते हैं इन लिक्विड स्टेट, अगर वो लिक्विड स्टेट के अंदर मौजूद है। तो बात मैंने समझा दी लिक्विड स्टेट। कोलाइडल आपको पता है, जो मैंने चाक की एग्जांपल दी वो कोलाइडल सोल्यूशन की ही एग्जांपल है। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट है जी यूवी स्टेबलाइजर। यूवी स्टेबलाइजर। अब आपके paint के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें होनी चाहिए जो अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन से प्रिवेंट कर रही हों, जो क्या करें, स्टेबल स्टेबल होने चाहिए या अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन को बिल्डिंग के अंदर नहीं आना चाहिए। मसलन ये वाली हमारे पास बिल्डिंग है और याद रखिए अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन की एनर्जी हाई होती है। हमने अगर इस बिल्डिंग के ऊपर paint कर दिया ना, paint करने के बाद आपकी अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन यहाँ से रिफ्लेक्ट हो जानी चाहिए, इसको बिल्डिंग के अंदर नहीं आने आने देना चाहिए। अगर ये बिल्डिंग के अंदर आएंगी तो बिल्डिंग का टेम्परेचर बढ़ जाएगा, अगर टेम्परेचर बढ़ा तो अंदर गर्मी ज़्यादा हो जाएगी, अगर गर्मी ज़्यादा हुई तो आपको एयर कंडीशनर वगैरह यूज़ करने पड़ेंगे, जिसकी वजह से आपके अखराजात बढ़ जाते हैं। तो इस चीज़ से बचने के लिए हम क्या करते हैं, पेंट्स वगैरह लगा देते हैं बिल्डिंग के बाहर, और ऐसे पेंट्स लगाते हैं जो यूवी स्टेबलाइज़र हो, जो यू क्या हो जी हमारे पास यूवी स्टेबलाइज़र हो। It prevent It prevent the substance, ये किसी भी शय को प्रिवेंट कर रहा होता है substance from ultraviolet radiations, ultraviolet radiation से प्रिवेंट कर रहा होता है। ये सिंपल सी बात आपने जहन में अच्छे तरीके से बिठा लेनी है कि यूवी स्टेबलाइज़र कौन सी चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट हेडिंग दो, anti skinning agent. Anti skinning, S K I N, skinning agent, skinning agent. अब ये एंटी स्किनिंग एजेंट कौन सी चीज़ है? देखो स्किन से क्या मुराद है, तय, जिल्द। अब बाज़ दफ़ा जब आप paint लेते हो ना, या कुछ अरसे के लिए आप घर में paint रख दो, ये सारे का सारा paint पड़ा हुआ है ना, इसके बिल्कुल ऊपर वाली सतह के ऊपर एक पतली सी झिल्ली सी बन जाती है, और ये जो पतली सी झिल्ली बनी है इसको स्किन का नाम दे रहे होते हैं। क्या नाम दे रहे होते हैं? स्किन का नाम दे रहे होते हैं। ये बात आपने सिंपल से याद रखिएगा। स्किन कौन सी चीज़ होती है? जब paint थोड़े अरसे के लिए पड़ा रहे उसके ऊपर एक पतली सी झिल्ली बन जाती है जिसको स्किन का नाम दे रहे होते हैं। आप स्किन का मुवाजना इस तरह कर सकते हो, जब चाय वगैरह पीते हैं ना, चाय को थोड़ी देर के लिए रख दें, उसके ऊपर मलाई आ जाती है। वो जो मलाई है वो हम पेंट्स की लैंग्वेज के अंदर स्किन का नाम देते, देते हैं उसको। तो एंटी स्किनिंग एजेंट ऐसी चीज़ डालते हैं जो इसको प्रिवेंट कर रही होती है कि वहाँ पे स्किन ना बने, ऊपर पतली सी झिल्ली ना बने। Prevent formation of skin in a can, prevent formation of skin, ये स्किन फॉर्मेशन से प्रिवेंट कर रही होती है इन कैन, आपके कैन के अंदर, सी ए एन कैन। इसके बाद है जी एडहेसन प्रमोटर, एडहेसन प्रमोटर। अब ऐसी चीज़ें हम डालते हैं जिससे आपकी एडहेसन प्रॉपर्टी थोड़ी सी बढ़ जाती है। एडहेसन क्या होता है? चिपकने की सलाहियत। अब वो paint लगाते हो ना, paint नीचे कितनी ताकत से चिमट रहा है आपकी दीवार के साथ या बाइक के ऊपर, किसी भी चीज़ के ऊपर जो उसके ऊपर paint किया गया है, वो कितनी ताकत से चिमट रहा है, इसको कहते हैं एडहेसन। अब एडहेसन प्रमोटर एडहेसन को बढ़ाने वाला, सही है। अब एडहेसन प्रमोटर क्या करता है? Improve the adhesion of coating to the substrate. क्या होता है जी? इट इम्प्रूव, ये क्या कर देते हैं? बढ़ा देते हैं। It improve the adhesion coating, adhesion A D H E, adhesion of the coating, of the coating, ये कोटिंग की एडहेसन को बढ़ा देते हैं to the substrate, to the substrate. अब सबस्ट्रेट कौन सी चीज़ होती है जिसके ऊपर आप paint वगैरह कर रहे हो? लकड़ी है वो सबस्ट्रेट है, लोहा है वो सबस्ट्रेट है, सही है। आप किसी मेटल की सरफेस के ऊपर कर रहे हो वो सबस्ट्रेट है, वो क्या हमारे पास सबस्ट्रेट है। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट जो है वो कोरोजन इनहिबिटर है। क्या है? कोरोजन इनहिबिटर, इनहिबिटर। अब कोरोजन इनहिबिटर ऐसे मटेरियल आप या ऐसे कोई कंपोनेंट paint के अंदर डाल दो जो कोरोजन से प्रिवेंट करें। मसलन मैं आपको एग्जांपल देता हूँ सिंपल सी, लोहे के ऊपर ना जंग लगना शुरू हो जाता है, वो जंग लगना कोरोजन की एक एग्जांपल है। अब आप क्या करते हो, उससे बचने के लिए जो लोहे की रॉड्स होती हैं उसके ऊपर रंग कर देते हो। रंग करने से होता क्या है कि वो उसमें एक प्रॉपर्टी होती है कोरोजन इनहिबिटर की, वो पानी को लोहे तक नहीं पहुंचने देता, जिसकी वजह से लोहे को जंग नहीं लगता है। हम पेंट्स को लोहे के ऊपर कर ही इस वजह से रहे होते हैं कि वो कोरोजन से बचा रहे। वो किससे बचा रहा है? Corrosion. Reduce the corrosion rate of the substrate. ये क्या करता है? Reduce the corrosion rate, the corrosion rate, corrosion rate, ये कोरोजन रेट को कम कर देता है of the substrate, of the substrate, ये सबस्ट्रेट के कोरोजन रेट को कम कर देगा। सही है। ये थे जी हमारे पास सारी की सारी चीज़ें एडिटिव्स, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, दस एडिटिव्स को एक्सप्लेन कर लिया है। सही है। इनके नाम है, नाम याद रखिएगा, नाम याद रखोगे ना आपको फंक्शन याद हो जाएंगे। ड्रायर खुश्क करता है paint को जल्दी। प्लास्टिसाइजर, प्लास्टिसाइजर जैसे प्लास्टिक थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होता है, फ्लेक्सिबिलिटी पैदा करता है। फंगिसाइड, बायोसाइड और इंसेक्टिसाइड, ये फंगस, बैक्टीरिया, इनकी ग्रोथ को प्रिवेंट कर रहा होता है। फ्लो कंट्रोल एजेंट जो आपके paint का फ्लो रेट है उसको कंट्रोल करता है। डिफॉर्मर्स जो paint के अंदर बबल्स बनते हैं उनको प्रिवेंट करता है। इमल्सीफायर आपके paint के अंदर क्या होता है जी, ज़्यादातर paint आपका नीचे बैठना शुरू हो जाता है, उसको प्रिवेंट करने के लिए इमल्सीफायर का इस्तेमाल करते हैं। यूवी स्टेबलाइजर ये अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन को अपने अंदर नहीं आने देता। एंटी स्किनिंग एजेंट ऐसी चीज़ यानी कि paint के ऊपर स्किन बन जाती है उसको प्रिवेंट करने के लिए हम एंटी स्किनिंग एजेंट का इस्तेमाल करते हैं। एडहेसन प्रमोटर paint का सबस्ट्रेट के साथ जो जुड़ाव है, खिंचाव है, उसको बढ़ाता है। सही। कोरोजन इनहिबिटर किसी भी मेटल के सरफेस को कोरोजन से बचाने के लिए हम उसको paint वगैरह का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, उसके अंदर कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जिसको हम नाम दे रहे थे कोरोजन इनहिबिटर, वो कोरोजन होने नहीं देते। तो यही हमारे पास आज का लेक्चर। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। स्क्रीनशॉट लाजमी ले लीजिएगा।